तो यहाँ पे बहुत ही इम्पोर्टेंट एक कॉन्सेप्ट डिस्कस करने वाला है। इंटरव्यू पॉइंट ऑफ व्यू से भी वो बहुत ही इम्पोर्टेंट है। वो क्या है? ऑथेंटिकेशन और ऑथराइजेशन, और दोनों के बीच में डिफरेंस। तो ऑथेंटिकेशन क्या होता है? सिंपल वे में अगर समझे, authentication is a entity which proves an identity. मतलब अगर मैं एक एम्प्लॉय हूँ, मेरा आइडेंटिटी मैं प्रूव करना चाहता हूँ, तो वो क्या हो गया? ऑथेंटिकेशन। तो अगर मेरे पास एक एम्प्लॉय आईडी है, उससे मैं अपना ऑथेंटिकेशन प्रूव कर सकता हूँ। लेकिन वहीं पे एक दूसरा कॉन्सेप्ट आता है ऑथराइजेशन। तो अभी मेरे पास एम्प्लॉय आईडी है, तो मैं एक कंपनी का एम्प्लॉय हुआ और मैंने अपना ऑथेंटिकेशन प्रूव किया, लेकिन उसका मतलब ये नहीं है कि मुझे ऑथोरिटी है सर्वर रूम में जाने के लिए या कोई भी सीक्रेट रूम में जाने के लिए। तो यहीं पे डिफरेंस आ जाता है ऑथेंटिकेशन और ऑथराइजेशन के लिए। मे बी मेरे पास ऑथेंटिकेशन है, लेकिन ऑथराइजेशन नहीं है किसी भी ऑपरेशन को करने के लिए या फिर किसी भी रिसोर्स को एक्सेस करने के लिए। Different type of authentication methods क्या है, तो ये बहुत ही सिंपल वे में समझता है। तो पहला है बेसिक ऑथेंटिकेशन। बेसिक ऑथेंटिकेशन क्या है? जब भी हम लोग रिक्वेस्ट हेडर में यूज़र नेम और पासवर्ड पास करते हैं तो वो हो गया बेसिक ऑथेंटिकेशन। लेकिन यहाँ पे आप क्वेश्चन पूछोगे, अगर मैं हेडर में यूज़र नेम और पासवर्ड पास कर रहा हूँ तो ये तो चांस है कि बीच में कोई भी हैकर आके मेरा यूज़र नेम और पासवर्ड हैक कर लेगा, तो वो तो सही नहीं है। तो वो कैसे होता है? तो जब भी यूज़र नेम और पासवर्ड पास होता है हेडर में, तो वो एक 64 बिट एनक्रिप्शन में पास होता है। ओरिजिनल यूज़र नेम और पासवर्ड कभी भी पास नहीं होगा, उसको एनक्रिप्ट करके पास किया जाता है। नेक्स्ट डाइजेस्ट। सो बेसिक और डाइजेस्ट में बहुत ही छोटा डिफरेंस है। तो डाइजेस्ट में भी हम लोग यूज़र नेम और पासवर्ड हेडर में पास करते हैं, लेकिन बेसिक में हम लोग 64 बिट एनक्रिप्शन यूज़ करते थे, डाइजेस्ट में हम लोग उससे थोड़ा बेटर एनक्रिप्शन मेथड यूज़ करते हैं। Next bearer authentication. Bearer authentication में यूज़र नेम और पासवर्ड का कोई काम नहीं है। हम लोग एक सिक्योरिटी टोकन यूज़ करते हैं जिसको हम लोग बोलते हैं बियरर टोकन। तो वो बियरर टोकन को यूज़ करके हम लोग ऑथेंटिकेशन करते हैं। नेक्स्ट ओ ऑथ। तो यूजुअली बहुत सारे कंपनीज में ओ ऑथ 2.0 का ऑथेंटिकेशन प्रीफर किया जाता है। क्यों? क्योंकि वो बहुत ही ज़्यादा सिक्योर है। तो ये ओ ऑथ 2.0 क्या है? तो बेसिकली ओ ऑथ 2.0 दो टाइप ऑफ टोकन यूज़ कर सकता है। मतलब आइदर कोई एक भी यूज़ कर सकता है या फिर दोनों भी यूज़ कर सकता है। तो वो दोनों क्या है?
एक है एक्सेस टोकन, दूसरा है रिफ्रेश टोकन। तो एक्सेस टोकन क्या है? सो एक्सेस टोकन बेसिकली एक एपीआई की है। तो एपीआई की क्या है उससे पहले जान लेते हैं। तो एपीआई की क्या होता है? एक यूनिक की होता है हर एक यूज़र का। तो जब भी कोई यूज़र पहली बार रिक्वेस्ट भेज रहा है, उसके लिए एक यूनिक की जनरेट किया जाता है। तो वो यूनिक की वो यूज़र के लिए होता है। तो नेक्स्ट टाइम अगर वो सेम यूज़र दूसरा रिक्वेस्ट भेजता है तो वो पहले जो जनरेटेड यूनिक की है उससे हम लोग आइडेंटिफाई कर सकते हैं, हाँ ये जाना पहचाना यूज़र है, इसको ऑथेंटिकेट कर देते हैं, इसका कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो एक्सेस टोकन का और एक प्रॉपर्टी क्या है, ये एक्सपायर हो जाता है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है। क्यों? अगर ये टोकन एक्सपायर हो जाता है उससे हमें क्या फ़ायदा होता है? सपोज वो टोकन पाँच मिनट बाद एक्सपायर हो गया तो मैक्सिमम पाँच मिनट का ही विंडो है, उसके बीच में कोई हैकर आके उसे हैक करके उससे इंफॉर्मेशन निकालना नियर टू इम्पॉसिबल है। इसीलिए ये ऑथेंटिकेशन मेथड बेस्ट माना जाता है। तो नेक्स्ट तरीका क्या है? Refresh token. रिफ्रेश टोकन क्या है? जब भी हमारा एक्सेस टोकन एक्सपायर हो गया तो वो अपने आप एक नया एक्सेस टोकन जनरेट कर देगा। तो यहाँ पे हम लोग यूज़ करते हैं ओऑथ 2.0, लेकिन वहाँ पे आपको क्वेश्चन पूछा जा सकता है ओऑथ 1.0 क्या है और ओऑथ 1.0 और 2.0 के बीच में डिफरेंस क्या है। तो ओऑथ 1.0 है सिग्नेचर ड्रिवन, वहाँ पे यूज़र नेम और पासवर्ड का कॉन्सेप्ट आ जाता है। लेकिन ओऑथ 2.0 में यूज़र नेम और पासवर्ड का कॉन्सेप्ट जैसे हम लोग ने देखा वो बिल्कुल ही एलिमिनेट कर दिया हमने। तो हम लोग सिर्फ टोकन का यूज़ करते हैं, यूज़र नेम और पासवर्ड का यहाँ कोई भी काम नहीं है। नेक्स्ट वीडियो से हम लोग स्टार्ट करेंगे पोस्टमैन यूज़ करके कैसे रिक्वेस्ट सेंड करें, डिफरेंट डिफरेंट मेथड्स देखेंगे, डिफरेंट डिफरेंट स्टेटस कोड्स देखेंगे। तो आज के लिए इतना ही, थैंक यू, नेक्स्ट वीडियो में मिलता है।